Welcome to Learningtube channel. आज रीजनिंग प्रैक्टिस सेट में सेट दो का सॉल्यूशन देखेंगे और जो आज का क्वेश्चन है वो सी जी एल चार जून 2019 को जो एग्जाम हुआ था शिफ्ट टू में, उस शिफ्ट का क्वेश्चन लिया गया आज। आज का पहला क्वेश्चन ये एज से दिया गया है। इसमें क्या है कि दस वर्ष पहले किसी पिता की आयु अपने पुत्र की आयु से तीन गुना छः एक सात बट्टा दो गुना थी। अगर मतलब फादर का आयु जो है वो सन के आयु का सात बट्टा दो गुना था, सात बट्टा दो गुना अधिक था। अगर हम पुत्र की आयु को दो मानेंगे तो पिता की आयु कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। ये कब, ये जो है दस साल पूर्व का बात कर रहा है, दस ईयर पूर्व का बात कर रहे हैं, जो पिता और पुत्र का आयु का अनुपात होगा सात अनुपात दो हो जाएगा। और अब से दस साल बाद, यानी अब से दस वर्ष बाद पिता के आयु अपने पुत्र की आयु की चार दूना आठ एक नौ बट्टा दो गुना थी। इसका मतलब दस वर्ष जो बाद था, दस वर्ष बाद पिता और पुत्र की आयु का अनुपात क्या हो जाएगा, अगर पुत्र की आयु का सॉरी चार दूना आठ एक नौ बट्टा चार गुना ना, तो अगर पुत्र की आयु चार तो पिता की आयु कितना हो जाएगा नौ, यानी दस वर्ष बाद जो आयु का अनुपात आया नौ अनुपात चार आ गया। तो ये अनुपात में कितना का वृद्धि हो रहा है, यहाँ पे अनुपात में दोनों का अनुपात में दो दो का वृद्धि हो रहा है, प्रत्येक में कितना का वृद्धि हो रहा है, दो का वृद्धि हो रहा है। और जबकि सात से नौ होने में अनुपात में कितना समय लगा, दस साल पूर्व से लेकर दस साल बाद तक, यानी टोटल बीस साल लगा। यानी यही दो का वैल्यू बीस दे दिया है, तो एक का वैल्यू कितना हो जाएगा दस। जब एक का वैल्यू दस तो किसका पूछ रहे हैं, पिता और पुत्र के वर्तमान आयु का योगफल क्या होगा। तो पिता और पुत्र के जो दस वर्ष पूर्व सात अनुपात दो था, यानी सात दो नौ था टोटल योग, नौ का वैल्यू नब्बे। ये नब्बे साल जो आया वो कब का आया, दस वर्ष पूर्व का आया। और वर्तमान में जाने के लिए पिता में भी दस साल जोड़ेंगे और पुत्र में भी दस साल जोड़ेंगे, यानी टोटल जो आयु होगा पिता पुत्र का वर्तमान आयु वो एक सौ दस, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। तो अगर हम अनुपात के विधि से बनाते तो इजी वे में सवाल बन जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल डैश से है। इसमें क्या देगा कि छः के निचले फलक पर है तो ऊपरी फलक पे कौन सी संख्या दिखाई देगी, यानी छः का विपरीत, यानी इनडायरेक्ट रूप से ये पूछना चाह रहा है कि छः के विपरीत फलक पर क्या आएगा। ठीक है, इससे पिछले वाले वीडियो में भी बताए थे, अगर दोनों में कोई कॉमन मिल रहा हो, जैसे इसमें देखें तो इसमें तीन है और इसमें भी कॉमन तीन है, तो अगर कोई कॉमन मिले तो क्या करना, उसी कॉमन से शुरुआत करना है और क्लॉकवाइज में घूम जाना है। एंटी क्लॉकवाइज भी घूम सकते हैं, क्लॉकवाइज भी घूम सकते हैं। अगर हम कॉमन से शुरुआत करके क्लॉकवाइज घूमेंगे तो सबसे पहले तीन आएगा, उसके बाद कौन आएगा एक, और उसके बाद कौन आएगा पाँच आएगा, तीन एक पाँच हो गया। अब इस पासा में भी तीन से, यानी जो चीज़ कॉमन हो उससे शुरुआत करना है, यहाँ भी तीन लिख लेंगे, फिर क्लॉकवाइज घूमेंगे तो पहले चार आएगा, उसके बाद दो आएगा, इसका मतलब एक के विपरीत चार हो गया, पाँच के विपरीत दो हो गया, अब बचा केवल छः, तो ये तीन का विपरीत छः हो जाएगा। यानी इसमें तीन का छः का विपरीत पूछ रहा है तो छः का विपरीत तीन हो जाएगा। अगर एक कॉमन मिले तो कुछ नहीं करना है, जो कॉमन हो उससे क्लॉकवाइज में घूम जाना है, तो अब दो का विपरीत पता चल जाएगा। जब दो का विपरीत पता चलेगा तो तीसरा का ऑटोमेटिक पता कर लेंगे, बाकी जो संख्या बच जाएगा वो तीसरा का विपरीत होगा, यानी तीन का विपरीत क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये जो समूह जिस प्रकार जिससे संबंधित है, जिस सीरीज को फॉलो कर रहा है, उसी सीरीज को नीचे में कौन सा समूह फॉलो कर रहा है। तो सबसे पहले हम देखते हैं ये कौन सा सीरीज को फॉलो कर रहा है, यानी दस, अठारह, अड़तीस। अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ दो से गुना करके दो घटा दिया गया है, फिर यहाँ क्या किया गया, दो से गुना करके दो जोड़ दिया गया, अठारह दूना छत्तीस प्लस दो अड़तीस। तो ऐसा सीरीज को कोई और फॉलो कर रहा है। अगर ऑप्शन नंबर ए चेक करें तो इसमें क्या चार दूना आठ प्लस दो दस होना चाहिए, तभी ये सीरीज को फॉलो करता है, ये ऑप्शन नहीं होगा। और ये चौदह दूना अट्ठाईस, ये तो बिल्कुल ऑप्शन नहीं हो सकता, ये भी बिल्कुल ऑप्शन नहीं हो सकता। अगर ये देखें सी नंबर तो बारह दूना चौबीस माइनस दो बीस, फिर यहाँ देखें बाईस दूना चौवालीस प्लस दो छियालीस, यानी ये इस ये जो सीरीज जिस तरह से फॉलो कर रहा है वैसा ही सीरीज ऑप्शन नंबर सी में फॉलो कर रहा है। अब नेक्स्ट सवाल देखें, निम्नलिखित चार संख्या में से तीन संख्या किसी एक प्रकार समान है और एक संख्या असमान है, उस असमान संख्या का चयन करें। देखिए इस सवाल में बहुत आदमी क्या करेंगे, जैसे बताते हैं उनके बारे में, जैसे मोस्टली कॉमन गलती क्या करता है सब, बहुत लोग क्या करेंगे, ये तीस को छांट देंगे, बोलेगा कि ये पाँच से कट रहा है और बाकी पाँच से नहीं कट रहा है, जो कि गलत हो जाता है, डायरेक्ट आंसर गलत हो जाता है। क्यों? क्योंकि इस तरह का जो समा छांटना रहता है अगर सवाल में तो कुछ नहीं करते हैं। ऐसा नहीं कि पहले हम देख लेंगे कि ये पाँच से कट रहा है बाकी पाँच से नहीं कट रहा, ऐसा नहीं। अगर ये पाँच से कट रहा है तो बाकी तीन में क्या समानता है वो हमें दिखाना है, नहीं वाला समानता नहीं दिखाना है। नहीं वाला तो बहुत समानता मिल जाएगा, बोलेंगे इसमें जीरो है, इस तीनों में नहीं जीरो नहीं है, तो नहीं वाला समानता नहीं देखना है, हाँ वाला कोई समानता देखना है। तो बाकी हाँ वाला कोई समानता इसमें है। अगर हम इसको देखें तो ये तीन का स्क्वायर प्लस तीन है, ये ये किसका, यानी सात का स्क्वायर प्लस सात है, और ये पाँच का स्क्वायर प्लस पाँच है। इस तीनों में क्या समानता है? इस तीनों में समानता मिल रहा है ना, ए सी और डी में, यानी किसी संख्या के स्क्वायर को में उसी संख्या को जोड़ा गया है। लेकिन क्या तीन का स्क्वायर प्लस तीन करेंगे तो क्या आ जाएगा, तीन तीन नौ तीन बारह आ जाएगा। क्या ये तीन का स्क्वायर प्लस तीन तीन नौ तीन का स्क्वायर प्लस पाँच दे दिया गया है, तो इसका मतलब ये संख्या जो अलग होगा। यानी बाकी तीन में क्या समानता है हमें वो चेक करना है, चौथा ऑटोमेटिक छंट जाएगा। ये चौथा को छांटने वालों को नहीं देखना है, बाकी तीन में समानता देखना है।
अब बोला किस क्रिया का संबंध प्रतिक्रिया, यानी क्रिया का विपरीत प्रतिक्रिया होता है। अगर किसी चीज़ किसी को हम उकसाते हैं तो उसका विपरीत क्या हो जाएगा, उकसान अनुक्रिया देना है, यानी इसका जो सो यानी उकसाना का जो विपरीत होगा वो अनुक्रिया हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। जिससे इस तरह का जो सामान होता है यानी उस चयन उस शब्द का चयन के जो तीसरे अक्षर समूह से उसी प्रकार संबंधित है जैसे दूसरा अक्षर समूह पहले अक्षर से, यानी जिस प्रकार ये जो दूसरा है पहले से संबंधित है उसी प्रकार ये जो यहाँ पे आएगा वो तीसरे से किस प्रकार संबंधित होगा। तो पहले अगर हम इसको कोडिंग कर लेंगे तो हमें इजी वे में पता चल जाएगा। तो बी ई सी डी का अगर कोडिंग करें तो बी दो ई पाँच सी तीन डी चार, ठीक है। और वाई भी एक्स डब्ल्यू का कोडिंग करें तो वाई पच्चीस और भी बाईस एक्स चौबीस और डब्ल्यू तेईस, ठीक है। उसी तरह डी जी एफ यानी डी चार ई जी सात ई पाँच एफ छः। तो हम क्या देख रहे हैं, ये दोनों का अगर हम जोड़ रहे हैं तो सत्ताईस हो रहा है, ये दोनों को जोड़ रहे हैं तो सत्ताईस हो रहा है, ये दोनों को जोड़ रहे हैं तो सत्ताईस हो रहा है, ये दोनों को जोड़ रहे हैं सत्ताईस हो रहा है। सत्ताईस होने होने का मतलब क्या होता है कि वो एक दूसरे का विपरीत होता है। अगर हम चार का विपरीत निकालेंगे तो तेईस, तेईस चार सत्ताईस, और सात का विपरीत निकालेंगे तो बीस, बीस सात सत्ताईस, यानी विपरीत में क्या होता है ना, दोनों का योग सत्ताईस हो जाता है। तो यानी पाँच का विपरीत बाईस हो जाएगा और छः का विपरीत इक्कीस हो जाएगा। तो तेईस में क्या आ जाएगा, तेईस में एक्स चौबीस होता है ना, डब्लू तेईस, टी बीस और भी बाईस, यू इक्कीस, यानी W T V U option number B इसका राइट आंसर होगा। अगर हम कोडिंग कर देते हैं तो मैक्सिमम सवाल में आपको समझ में आ जाएगा कि क्या चीज़ इसमें किया गया है। अब जैसे नेक्स्ट सवाल आते हैं, सूर्य से हमें उष्मा मिलता है, क्या छत से घर मिलता है? ये नहीं होगा। फल से विटामिन मिलता है, हाँ ये मिलता है, ये ऑप्शन हो सकता है। जिस तरह जिस प्रकार सूर्य से हमें उष्मा मिलता है, सूर्य से उष्मा, उसी प्रकार फल से हमें क्या मिलता है, विटामिन मिलता है। आर्द्रता से वातावरण मिलता है, ये भी नहीं हो पाएगा। कार से सवारी मिलता है, ये भी नहीं हो पाएगा। एक ही ऑप्शन इसका बन रहा है, फल से विटामिन मिलेगा। अब जैसे फिर कोडिंग डिकोडिंग का सवाल आए तो कोडिंग डिकोडिंग का जब यह सवाल आए तब क्या करना है, उसको लिख लेना है। अगर हम लिख लेंगे, उसका कोड लिख लेंगे ना तो ईजी वे में सवाल बन जाएगा। जैसे बी दो होता है, ए एक होता है, सी तीन होता है, के ग्यारह, और इसका कोड क्या दिया गया है, ग्यारह तीन एक दो, यानी ग्यारह को यहाँ लिख दिया गया, तीन को यहाँ लिख दिया, एक को यहाँ लिख लिया गया, दो को यहाँ लिख दिया जाएगा, यानी उल्टा लिख दिया गया। उसी तरह मेड का कोड निकालेंगे, एम तेरह ए एक डी चार ई पाँच, तो पहले ये पाँच यहाँ आएगा, फिर चार आएगा, फिर एक आएगा, फिर ये तेरह आएगा, यानी पाँच चार एक तेरह, पाँच चार एक तेरह, ऑप्शन नंबर बी। अगर हम इसको कोडिंग कर देंगे तो हमें ईजी वे में समझ में आ जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं, अठारह प्लस छः माइनस छः भागा तीन गुने तीन, यानी किस चिन्ह को हम बदलेंगे कि ये इक्वेशन सेटिस्फाइड हो जाएगा। तो देखिए सबसे पहला हम बोले थे इस सवाल, इस पहला सेट में बोले थे कि इसमें भाग को कंसंट्रेट करना है कि भाग कहाँ आ सकता है। तो यहाँ पे भाग आपको हर जगह आ सकता है, यहाँ भी भाग देंगे तो अठारह में छः से भाग लग जाएगा, यहाँ भी भाग देंगे तो छः में छः से भाग लग जाएगा, तो भाग हर जगह आ जाएगा। तो इस स्थिति में हमें क्या करेगा, ऑप्शन से चेक करना पड़ेगा। अगर हम ये ऑप्शन लेते हैं तो अठारह प्लस की जगह अगर हम भाग रखेंगे तो भागा छः माइनस छः प्लस के जगह भाग भाग और भाग के जगह प्लस, यानी ये भाग के जगह अगर हम प्लस रखेंगे तीन गुना तीन, यानी अठारह में भागा छः यानी तीन, अब माइनस छः प्लस नौ, यानी नौ तीन बारह में छः गया छः, यानी इक्वेशन सेटिस्फाइड हो रहा है। इसका मतलब प्लस और भाग को बदलेंगे तो इक्वेशन सेटिस्फाइड हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। चार में से तीन शब्द किसी प्रकार एक समान है और एक शब्द असमान है, तो असमान शब्द का चयन करें। धीरज, दृढ़ता, स्थिरता, ये तीनों सेम चीज़ है। स्थिरता मतलब क्या हुआ कि मतलब पैसेंस रखना, धीरज रखना मतलब पैसेंस रखना, दृढ़ता रखना मतलब पैसेंस रखना। तो प्रवृत्ति जो है ना वो सबसे अलग हो जाएगा, इस तीनों से अलग हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल, इस सीरीज का सवाल दे दिया गया है, नॉन वर्बल सीरीज। इसको क्या किया गया है बताते हैं। जैसे ये था, इसको 90 डिग्री घुमा दिया गया है। अगर हम 90 डिग्री घुमाएंगे तो ये चिन्ह किस प्रकार आएगा वो देख लेंगे। एक तीन लाइन तो रहेगा ही, और 90 डिग्री हम घुमाएंगे तो ये 90 डिग्री हम घुमाएंगे तो ये ऊपर में रहेगा ये वाला गोला, लेकिन गोला को नीचे कर दिया गया है। 90 डिग्री घुमाने पर आगे गोला को नीचे कर दिया गया है। अब देखिए अगर 90 डिग्री घुमाएंगे तो ये जो तीर है इस तरह से, ये नीचे तीर रहेगा, लेकिन इस तीर को क्या किया गया ऊपर डाल दिया गया है। अगर हम 90 डिग्री घुमाएंगे तो ये जो है ये ऊपर रहेगा। एक मिनट फिर से बता देते हैं। अगर हम 90 डिग्री घुमाएंगे ये जो है ये ऊपर रहेगा, यानी ये ऊपर चला जाएगा ना, इस तरह घूमेगा तो ये ऊपर चला जाएगा, यानी ऊपर चला जाएगा, लेकिन वो क्या किया गया उसको नीचे डाल दिया गया। यानी 90 डिग्री घुमाने के बाद जो तीनों के शीर्ष में लगा हुआ आकृति है उसको उल्टा कर देता है। देखिए फिर इसको अगर हम 90 डिग्री घुमाएंगे तो ये इस तरह से तीन लाइन देगा, और इस तरह से इधर ये गोला बनेगा। ये गोला अगर हम 90 डिग्री इधर घुमा देंगे तो इधर गोला बनेगा ना, लेकिन ये गोला को क्या किया गया पलट दिया गया है। फिर उसी तरह से ये एरो इधर बनेगा, जैसे नब्बे डिग्री घुमाएंगे तो ये एरो इधर, लेकिन ये एरो को क्या किया गया इधर दे दिया गया। सेम उसी तरह से अगर हम 90 डिग्री इसको घुमाएंगे, इस आकृति को 90 डिग्री घुमाएंगे तो ये तीन लाइन इस तरह से आएगा, और ये जो गोला इधर आएगा इसको यहाँ से काट के इस साइड दे दिया जाएगा, यानी इस साइड दे दिया जाएगा। फिर अगर हम 90 डिग्री घुमाएंगे तो ये इस तरह से तीर का इस तरह से तीर रहेगा, लेकिन इस तरह से यहाँ से तीर हटा के, यहाँ से तीर हटा के ये यहाँ दे दिया जाएगा। फिर ये जो चांद अर्ध चांद का आकृति है वो कुछ इस यहाँ इस तरह से रहेगा अगर नब्बे डिग्री घुमाएंगे तो, लेकिन क्या किया गया इसको यहाँ से हटा के ये इसके विपरीत दिशा में इस तरह से आकृति दे दिया गया है। यानी इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस तरह से आकृति जो होगा ऑप्शन नंबर बी में है। अब नेक्स्ट सवाल देखें, यहाँ पे दो पाँच ग्यारह तेईस और चौवालीस। देखिए अगर फर्स्ट लुक में अगर हम देखें इसको तो पहले तीन का वृद्धि किया गया, फिर कितना छः, नहीं अगर फर्स्ट लुक में हमें क्या दिख रहा है ये गुना दो प्लस एक किया गया, दो दूना चार प्लस एक, फिर पाँच दूना दस प्लस एक, ग्यारह दूना बाईस प्लस एक तेईस, लेकिन यहाँ पे तेईस दूना छियालीस प्लस एक सैंतालीस नहीं दिया गया है। तो इसका मतलब ये जो सीरीज है ये इस तरह से फॉलो नहीं करेगा।
तो अगर जब समझ में नहीं आए ना तो क्या करना है, आप पहले डिफरेंस निकालना है। डिफरेंस निकालेंगे तो यहाँ तीन आएगा, यहाँ छः आएगा और यहाँ बारह आएगा, बारह, फिर यहाँ पे कितना आ जाएगा इक्कीस, तीन छः बारह इक्कीस। अभी भी समझ में नहीं आ रहा तो हम क्या करेंगे, डबल डिफरेंस निकालेंगे, यानी सिंगल डिफरेंस अगर समझ में नहीं आए तो डबल डिफरेंस निकालेंगे। अगर डबल डिफरेंस निकाले तो पहले तीन बढ़ा, फिर छः बढ़ा, फिर क्या बढ़ा, नौ बढ़ा। तो अगला बार हमें पता चल रहा है बारह बढ़ रहा है, बारह बढ़ेगा क्योंकि तीन तीन का डिफरेंस हो रहा है, सीरीज में तीन तीन का वृद्धि हो रहा है। अगर इक्कीस में बारह बढ़ेगा तो इसका मतलब यहाँ तैंतीस बढ़ना चाहिए, अगर चौवालीस में तैंतीस बढ़ेगा तो इसका मतलब यहाँ पे सतहत्तर, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अगर सिंगल डिफरेंस में समझ नहीं आए तो डबल डिफरेंस निकाल लेंगे। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं, जिसे पहले क्या किया गया, जैसे ये एक कागज़ था, एक मिनट देखिए इस तरह से कागज़ था। पहले क्या किया गया, इसको आधा पे मोड़ के, यानी ये वाला जो पोर्शन था इसको इस पे चढ़ा दिया गया। तो, तो आधा से मोड़ कर इस पोर्शन के इस पे चढ़ा दिया गया तो इसका मतलब ये आकृति बचा, यानी केवल इतना आकृति बचेगा, आधा वाला आकृति बचेगा, ये ये आकृति बचेगा। अब इस आकृति में भी क्या किया गया कि इसको आधा से काट के, यानी यहाँ से आधा से काट के और इस, इस आकृति को, ये वाले भाग को इस, इस वाले भाग में ऊपर चढ़ा दिया गया है। अगर इस वाले भाग में ऊपर चढ़ा देंगे तो केवल ये भाग बचेगा, केवल इतना ही भाग बचेगा ना, क्योंकि ये ऊपर चढ़ा देंगे। अगर, अगर मान चलिए हम इसको ऊपर चढ़ा देते हैं तो ये केवल इतना भाग बचेगा, इतना भाग। इतना भाग बचने के बाद क्या किया गया कि एक यहाँ से कागज़ को काट दिया गया और दो यहाँ पे बिंदु काट दिया गया। अगर हम ये पूरा भाग को खोलेंगे, यानी ये इधर वाले भाग को, तो कुछ जैसे इस तरह कटा था उसी तरह यहाँ भी कट जाएगा। और जैसे दो पॉइंट यहाँ कटा था तो एक पॉइंट यहाँ रहेगा और यहाँ पे जो कटा था वो ये वाला जो आकृति खुलेगा, यहाँ पे जो आकृति रहेगा वो इधर चला आएगा, तो एक पॉइंट यहाँ कटेगा। अब इस पूरे आधा को अगर हम, ये पूरे आधा को अगर हम खोलेंगे तो ये लाइन, ये जो दो बिंदु था, ये दो बिंदु यहाँ पे आ जाएगा, एक बिंदु ये जो था ये एक बिंदु यहाँ रहेगा और ये जो एक बिंदु था एक बिंदु यहाँ रहेगा। और जो इस तरह से अगर ट्रायंगल के आकार में कर रहा तो ट्रायंगल के आकार में ऊपर भी कटेगा, इस तरह से ट्रायंगल के आकार में। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन में दिया गया है, तो ऑप्शन नंबर ए तो नहीं होगा क्योंकि ए में इस तरह से नहीं दिया गया, और बी में बीच में दे दिया गया दो पॉइंट, ये भी नहीं होगा। सी में ये यहाँ पे कहाँ से आ जाएगा, यहाँ पे दो पॉइंट साथ में रहना चाहिए, ये भी नहीं होगा। एक ही ऑप्शन डी नंबर मिल रहा है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, यानी ये जो आकृति है वो किस प्रश्न, यानी प्रश्न आकृति में कहाँ पे छुपा हुआ है, तो ये एक ही जगह ऑप्शन दिख रहा है वो डी में छुपा हुआ है। जैसे एक यहाँ ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, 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 फिर ये पॉइंट और ये पॉइंट, केवल डी में ही दिख रहा है।
जैसे ये देखिए, ये इस तरह से जो आकृति है वो डी में ही, ऑप्शन नंबर डी में ही दिख रहा है। तो इसका जो आंसर होगा right answer option number D हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, इसको अर्थपूर्ण क्रम में सजाना है। तो सबसे पहले हमें बीमारी होगा। बीमारी जब होगा तब हम लोग डॉक्टर के पास जाएंगे। डॉक्टर के पास जब हम जाएंगे तो डॉक्टर क्या करेगा, रोग का पहचान करके, यानी पहले बीमारी होगा तो उसके बाद हम लोग डॉक्टर के पास जाएंगे। डॉक्टर क्या करेगा, रोग का पहचान करके परामर्श और दवा दोनों देगा, परामर्श और दवा देगा, यानी चार छः दो तीन एक। उसके बाद हमें स्वास्थ्य लाभ होगा, यानी चार छः दो तीन एक पाँच, चार छः दो तीन एक पाँच, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल आते हैं। ये जो सीरीज़ का सवाल है वो पिछले वाले वीडियो में भी था। जैसे इसमें क्या दिया ए सी खाली स्थान फिर डी खाली स्थान बी, इसी सवाल को बड़ा कर देते हैं। तो इसमें कितना आकृति दिया गया है, दो एक तीन एक चार एक पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, यानी अट्ठारह लेटर दिया गया है। तो अट्ठारह लेटर दिया गया तो अगर हम चार चार में डिवाइड करेंगे तो तीन चार चौका सोलह तक कट जाएगा, दो एक्स्ट्रा लेटर बच जाएगा। अगर हम पाँच पाँच में डिवाइड करेंगे तो पंद्रह तक कट जाएगा, तीन एक्स्ट्रा बचेगा। अगर छः छः में डिवाइड करेंगे तो ये तीन, हाँ छः छः में ये अठारह डिवाइड हो जाएगा, यानी दो दो चार दो छः, यानी छः छः का पहले ग्रुप बना लेते हैं, फिर दो दो चार दो छः ग्रुप बन गया, दो दो चार दो छः, छः छः का ग्रुप बना लिए, यानी संपूर्ण ग्रुप बनाइएगा। अगर पंद्रह रहता तो पाँच पाँच का ग्रुप बना लेते, या बीस रहता तो पाँच पाँच का ग्रुप बना लेते हैं। तो अब आते हैं, इसमें क्या है कि ए सी खाली स्थान डी खाली स्थान बी। देखिए ए सी था, पहले ए है, उसके बाद सी था यहाँ पे, उसी तरह ए सी यहाँ रहेगा और यहाँ भी ए सी आ जाएगा। उसके यहाँ क्या है, बी डबल डी बी, तो यहाँ भी बी डबल डी बी होना चाहिए और यहाँ भी बी डबल डी बी होना चाहिए। अब पूरा भरा गया तो मेरे पास क्या आया, पहला बार में बी, उसके बाद डी, उसके बाद ए, उसके बाद बी, उसके बाद C, B D A B C, B D A B C, option number D इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखिए इस तरह का सवाल जब भी आए तब क्या करना है, कोडिंग कर देना है। जितना फास्ट आप कोडिंग कीजिएगा उतना जल्दी समझ में आ जाएगा। अगर पहला का कोडिंग करेंगे तो टी बीस, डब्लू तेईस, यू इक्कीस, भी बाईस, ठीक है। अगर तीसरा का कोडिंग करेंगे तो एम तेरह, पी सोलह, एन चौदह, ओ पंद्रह। अगर दूसरा का कोडिंग करेंगे तो एच आठ, एन चौदह, एल बारह, जे दस। अगर लास्ट का कोडिंग करेंगे तो डी चार, जी सात, ई पाँच, एफ छः। तो क्या देख रहे हैं हम, यहाँ पे पहले तीन बढ़ा, फिर दो घटा, फिर एक बढ़ा, तीन बढ़ा, दो घटा, एक बढ़ा। फिर यहाँ क्या देख रहे हैं, तीन बढ़ा, दो घटा और फिर एक बढ़ा। यहाँ क्या देख रहे हैं, छः बढ़ा, फिर दो घटा और फिर दो घटा। और यहाँ क्या देख रहे हैं, तीन बढ़ा, फिर दो घटा, फिर एक बढ़ा। तो उसी जैसे पहले तीन बढ़ता है, फिर दो घटता है, फिर एक बढ़ता है, तीन बढ़ता है, दो घटता है, एक बढ़ता है, तीन बढ़ता है, दो घटता है, एक बढ़ता है। यानी ये जो बी में है उसमें पहले छः बढ़ गया, यानी बी जो होगा वो option number C, option number B वो सबसे अलग हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। जैसे कुछ कारें वाहन है, कोई भी वाहन चार पहिया नहीं है। जैसे कार में से कुछ जो कार हैं वो वाहन हो रहा है और कोई वाहन चार पहिया नहीं है, तो यानी वाहन का चार पहिया से कोई रिलेशन नहीं है, यानी कोई भी वाहन जो है वो चार पहिया नहीं है। अगर आप सोच रहे हैं कि हम इस तरह से डायग्राम बना के हम सवाल का आंसर निकाल देंगे तो हंड्रेड परसेंट गलत हो जाएगा। यहाँ दो डायग्राम बनेगा, एक और डायग्राम बने, जैसे पहला बोला है कुछ कार वाहन है, तो यानी कार में कुछ को वाहन बना देंगे, कुछ कार वाहन है तो कुछ कार वाहन बना दिए। दूसरा क्या है, कोई भी वाहन चार पहिया नहीं है, यानी यहाँ ये बोला है कोई भी वाहन चार पहिया नहीं है, कार से नहीं, कार का रिलेशन चार पहिया से नहीं दिया गया तो हम ले भी सकते हैं और नहीं भी ले सकते हैं। तो कार का रिलेशन एक बार चार पहिया से नहीं लिए, एक बार कार का रिलेशन चार पहिया से लेंगे, यानी कोई भी वाहन को चार पहिया नहीं बनाएंगे, चार पहिया, यानी चार पहिया इस तरह से तो बन सकता है ना। यहाँ पे बोला कोई भी वाहन चार पहिया नहीं है, अगर हम चार पहिया को यहाँ पे बनाते हैं तो इस तरीके से भी कोई भी वाहन चार पहिया नहीं हो रहा है, तो दो डायग्राम बनेगा। अगर जो लोग ये दूसरा डायग्राम नहीं बनाएंगे वो लोग हंड्रेड परसेंट सवाल को गलत कर लेंगे। अब नेक्स्ट आते हैं, कोई भी कार चार पहिया नहीं है। अगर इस, इस स्टेटमेंट देखें, पहला दो डायग्राम बना ना, पहला ये दूसरा ये, अगर पहला डायग्राम में देखें तो कोई भी कार चार चार पहिया नहीं हो रहा है। अगर आप एक ही डायग्राम बनाए होते हैं तो इसके अकॉर्डिंग ये सही हो जाता, लेकिन नहीं, यहाँ पे बोला जा रहा है कोई भी कार चार पहिया नहीं है, लेकिन यहाँ पे कुछ कार जो है वो चार पहिया हो रहा है, तो इसका मतलब ये डायग्राम गलत है, क्योंकि ये जो निष्कर्ष है वो गलत हो जाएगा, क्योंकि जो भी निष्कर्ष निकलेगा पहला डायग्राम और दोनों डायग्राम, दूसरा डायग्राम, दोनों डायग्राम में सही होना चाहिए, लेकिन ये जो फर्स्ट निष्कर्ष है वो दूसरा डायग्राम में गलत हो जाता है, तो इसका मतलब वो निष्कर्ष गलत हो जाएगा। लेकिन जो लोग अगर पहला ही डायग्राम बनाए रहेंगे वो तो हंड्रेड परसेंट इसको सही मार देंगे और एग्जाम में गलती करके आ जाएंगे। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं, सभी चार पहिया कारें हैं, यानी सभी चार पहिया नहीं, कुछ चार पहिया कारें हैं, तो ऐसा कहता तो चलता, लेकिन यहाँ पे ये गलत हो जाएगा। कुछ वाहन कारें हैं, जैसे वाहन में कुछ वाहन यहाँ भी कार हो रहा है और कुछ वाहन यहाँ भी कार हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर तीन इसका राइट आंसर होगा, यानी केवल निष्कर्ष तीन, ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर होगा, केवल निष्कर्ष तीन निकलता है। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं, माता पिता, अमीर व्यक्ति और किसान, यानी माता पिता, अमीर व्यक्ति और किसान। देखिए जब भी वेन डायग्राम बनाना रहे तो वेन डायग्राम कुछ से बनता है, मतलब वेन डायग्राम क्या चीज़ से बनता है, पहले रिलेशन निकालना पड़ता है कि रिलेशन कुछ का है, रिलेशन सभी का है या रिलेशन कोई नहीं का है, कोई नहीं। अगर माता पिता और अमीर व्यक्ति का बात करें तो कुछ माता पिता जो होते हैं वो अमीर व्यक्ति होते हैं, सभी सभी के माता पिता अमीर व्यक्ति नहीं होते, कुछ माता पिता ही अमीर व्यक्ति होते हैं। अगर अमीर व्यक्ति का बात करें तो कि अमीर व्यक्ति और किसान में रिलेशन देखें तो कुछ अमीर व्यक्ति किसान होते हैं, किसान में भी कुछ अमीर व्यक्ति होते हैं, इसका मतलब इसका भी संबंध कुछ से है और इसका भी संबंध कुछ से है। अब किसान और माता पिता में बात करें तो ये कह सकते हैं कुछ किसान माता पिता होते हैं, कुछ कुछ का शादी नहीं भी हुआ रहता, लेकिन कुछ का संबंध इसमें भी है, कुछ किसान माता पिता होते हैं, यानी तीनों में कुछ कुछ का संबंध हो रहा है। तो इसका मतलब इस तरह से डायग्राम, यानी माता पिता से किसान का भी कुछ का रिलेशन बना देंगे और माता पिता से अमीर व्यक्ति का भी कुछ का रिलेशन बना देंगे, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। तीनों में कुछ कुछ का रिलेशन निकल रहा है। अब नेक्स्ट सवाल आते हैं। जैसे जब हम ये ब्लड रिलेशन चैप्टर पढ़ाएंगे उस समय बता देंगे, अभी शॉर्टकट में हम बता रहे हैं कि कैसे बनाते हैं, उसके बाद फिर हम ब्लड रिलेशन जब बढ़ाएंगे उसमें हम लोग विस्तार से इसको बताएंगे कि हम लोग शॉर्टकट कैसे बनाते हैं इसको। जैसे क्या करना है ना, पिता को अपने से जस्ट ऊपर लिखना है और दादा को उससे भी ऊपर लिखना है। भाई बहन रहेगा तो भाई बहन को साथ में लिखना है, अगर हस्बैंड वाइफ रहेगा तो उसको ये रिलेट कर देना है, यानी इस तरह से रिलेट कर देना है कि हम पता चल जाए कि हस्बैंड वाइफ है। अब बेटा बेटी रहे तो उसके नीचे लिखना है और पोता पोती रहे तो उससे भी नीचे लिखना है, ठीक है। जैसे अभी हम बोला है पी क्यू का पिता है, यानी पी जो क्यू का पिता है तो पी को ऊपर लिखेंगे और मेल कर देंगे ताकि पता चले कि मेल है। और आर के दादा है, पी जो है अगर क्यू का पिता है आर का दादा है, इसका मतलब आर क्यू का बेटा होगा, आर क्यू का बेटा होगा, तो इसका मतलब आर को नीचे रख देंगे। अब क्या बोला, आर एस का भाई है, अगर आर एस का भाई है तो इसका मतलब आर एस दोनों भाई है तो आर एस को दोनों को साथ में रखेंगे, भाई बहन को साथ में रखेंगे। एस की माता टी का विवाह भी से हुआ है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ कन्फ्यूजन हो गया, ऐसा तो नहीं ना बोला है कि आर के दादा है इसका मतलब वो क्यू का बेटा होगा, ऐसा तो नहीं है। आर का दादा है इसका मतलब क्यू का भतीजा भी तो आर हो सकता है ना। आर एस का भाई है तो इसका मतलब आर अगर एस का भाई हो तो आर मेल हो जाएगा। और एस की माता टी का विवाह भी से हुआ है, इसका मतलब एस की जो माता है वो टी है यानी फीमेल, और इसका विवाह भी से हुआ है। अगर इसका विवाह क्यू से होता तो आर क्यू का बेटा हो जाता, लेकिन इसका विवाह भी से हुआ है, इसका मतलब एस का जो पिता होगा भी होगा और आर का भी पिता भी होगा और क्यू भी दोनों भाई होगा। टी क्यू की बहन है, अगर टी जो है क्यू की बहन है, इसका मतलब ये इस भाई बहन को साथ में रखते हैं, ये दोनों भाई बहन को। तो क्या चीज़ पूछ रहा है इसमें, इसमें सवाल तो कुछ दिया ही नहीं गया है, इसमें सवाल मिस प्रिंटिंग होगा, इसको छोड़ दीजिएगा, आगे बढ़ते हैं। इसमें सवाल कुछ दिया ही नहीं गया है। अब नेक्स्ट सवाल दीजिए, जैसे टेंपल का जो कोडिंग दिया गया D K O L D S, तो सबसे पहले जल्दी जल्दी हम टेंपल का कोड लिख लेंगे। टी यानी टी बीस होता है, ई पाँच होता है, एम तेरह, पी सोलह, एल बारह और ई पाँच। अगर आप याद कर लीजिएगा ना एक बार, फिर बनाते बनाते प्रैक्टिस करते करते तो अच्छे से याद हो जाएगा। जैसे डी चार, के ग्यारह, फिर ओ पंद्रह, एल बारह, डी चार और आर एस उन्नीस, ठीक है। तो उसी तरह से वर्शिप का यानी डब्लू तेईस, ओ पंद्रह, आर अठारह, एस उन्नीस और एच आठ, आई नौ, पी सोलह, ठीक है। तो इसका कोड क्या होगा, जैसे यहाँ क्या देख रहे हैं बीस पाँच, हाँ ये यहाँ पे एक का कमी कर रहा है, बीस में एक का कमी करके यहाँ लिखा रहा है, पाँच में एक का कमी करके यहाँ लिख रहा है, तेरह में एक का कमी करके यहाँ, सोलह में एक का कमी करके यहाँ, बारह में एक का कमी करके यहाँ, पाँच में एक का कमी करके यहाँ, यानी उल्टा लिख दिया गया। अगर हम तेईस में एक का कमी करेंगे तो यहाँ क्या आ जाएगा बाईस इस साइड, और बाईस में भी आता है भी, तो भी एक ही ऑप्शन ए में दिया गया, इसका जो आंसर होगा डायरेक्ट हम लोग ए कर देंगे। यानी अगर एक ही ऑप्शन में मिला तो हम फिर आगे नहीं बनाएंगे, डायरेक्ट उसका आंसर टिक आउट कर सकते हैं। और इसे अगर पूरा लिखिएगा भी तो भी आंसर आ जाएगा, लेकिन भी एक ही ऑप्शन मिला तो इसका डायरेक्ट आंसर टिक आउट करेंगे और आगे बढ़ेंगे। अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। जैसे इसमें जिस प्रकार का तीनों में रिलेशन दिया गया है वैसा ही रिलेशन बाकी किस में दिया गया है। तो इसमें क्या देखेंगे, पहले हमें आठ नहीं, आठ नहीं छः का वृद्धि हो रहा है, फिर बाद में कितना का वृद्धि हो रहा है, आठ का वृद्धि हो रहा है। तो बाकी ऐसा कोई रिलेशन किसी में दिया गया है छः और आठ का वृद्धि, इसमें छः और यहाँ पे नहीं, ये ये ऑप्शन नहीं होगा, इसमें पाँच, ये आठ नहीं, छः आठ का वृद्धि होना चाहिए, यहाँ पे सात ही नहीं, ये यहाँ पे छः का वृद्धि और यहाँ पे आठ का वृद्धि, ऑप्शन नंबर चार इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमारे दाएं और दर्पण रखने पर सही दर्पण प्रतिबिंब क्या होगा। देखिए दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है कि जो मैंने ये, ये आकृति है और यहाँ पे हम एक सर्कल दे दिए, ठीक है। अगर इसका हम दर्पण प्रतिबिंब निकालेंगे तो दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है कि जो दाएं तरफ रहता है वो बाएं तरफ आ जाता है, यानी इस, इस आकृति में जो ये है मेरे बाएं तरफ है और इस आकृति में ये दाएं तरफ आ गया, तो यानी जो बाएं तरफ रहता है वो क्या होता है, दाएं तरफ हो जाता है। तो अगर हम इसका प्रतिबिंब निकालेंगे तो देखिए इसका दायां बायां करेंगे तो बात तो बराबर ही आएगा, तो ये ऑप्शन और ये ऑप्शन ख़त्म हो जाएगा, इसमें इस तरह से दे दिया गया है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, जैसे ये आकृति इस तरह से है, अगला बार अगर हम इसका दर्पण प्रतिबिंब बनाएंगे तो ये बाएं तरफ इस तरह से हो जाएगा, जो दाएं तरफ रहता है वो बाएं तरफ हो जाता है, तो बाएं तरफ इस तरह से हो जाएगा और इस तरह से एक ही ऑप्शन बी में दिया गया है, तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे बत्तीस दिया गया, यानी चार का संबंध बत्तीस से किस प्रकार दिया गया है? चार का स्क्वायर करेंगे सोलह और चार का आधा करेंगे दो, यानी सोलह दूना बत्तीस। या ये भी कर सकते हैं चार का स्क्वायर करके दो से गुना कर दिया गया। अगर हम यहाँ दस का स्क्वायर करेंगे तो एक सौ, एक सौ को दो से गुना करेंगे दो सौ नहीं होगा। छः का स्क्वायर करेंगे छत्तीस, छत्तीस को दो से गुना करेंगे बहत्तर नहीं होगा। आठ का स्क्वायर चौंसठ, चौंसठ को दो से गुना करेंगे ये नहीं होगा। पाँच का स्क्वायर पच्चीस और पच्चीस को दो से गुना करेंगे नहीं होगा। यानी इस स्क्वायर करके अगर हम दो से गुना कर रहे हैं तो ऐसा कोई ऑप्शन नहीं हो रहा है। तो यहाँ दो से क्यों गुना करें? क्योंकि ये चार का आधा है, चार का आधा है। उसी तरह से स्क्वायर करके जिस संख्या, जैसे अगर अस्सी लेते हैं तो छः का स्क्वायर करेंगे छत्तीस और छः का आधा कितना तीन, यानी छत्तीस दिया एक सौ आठ, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। क्या किया गया है, पहले जैसे चार है तो चार का स्क्वायर कर दिया गया और फिर चार को आधा करके गुना कर दिया गया। पहले चार का स्क्वायर किया गया, फिर चार को आधा करके गुना करें तो बत्तीस आ गया। उसी तरह से पहले छः का स्क्वायर करेंगे और फिर छः को आधा करेंगे और गुना कर देंगे तो एक सौ आठ आ रहा है, तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब नेक्स्ट सवाल ये ट्रायंगल गिनने का है। देखिए इस तरह का जो जब भी ट्रायंगल गिनने का बात आता है तो हम पहले देख लेते हैं कि जो सेम फिगर है वो कितना है। अगर हम देखें इस तरह का जो फिगर है, ये इस तरह का, ये बहुत बार है। जैसे इस तरह का जो फिगर है ना, ये कहाँ कहाँ यूज किया गया वो देखिए, हम जिसको हम रेड से कर देंगे, जैसे कि यहाँ किया गया इस तरह का फिगर का यूज, इस तरह का फिगर का यूज एक यहाँ किया गया है। और एक बड़ा वाला अगर लेते हैं, अब चेंज कर देते हैं, ये ब्लू ले लेते हैं। अब अगर हम बड़ा वाला लेते हैं तो एक उसी तरह का फिगर का यूज एक यहाँ भी किया गया है। अगर इस तरह से हम बड़ा वाला लेते हैं तो उसी तरह फिगर का यूज एक यहाँ भी किया गया है। यानी इस तरह का जो फिगर है उसका यूज चार बार किया गया है। अगर हम देखें इस तरह के फिगर में कितना त्रिभुज होता है, एक त्रिभुज ये, दो त्रिभुज ये और एक पूरा त्रिभुज, यानी तीन त्रिभुज होता है। इस तरह के फिगर में तीन त्रिभुज होता है। और ऐसा ऐसा कितना बार प्रयोग किया गया है, चार बार प्रयोग किया गया है। यानी इसका मतलब टोटल मिला के बारह त्रिभुज ये हो जाएगा। बारह त्रिभुज तो हमें पता चल गया डायरेक्ट। अब जब टोटल बारह त्रिभुज हो गया, बाकी जो एक्स्ट्रा बच गया तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, यानी टोटल जो त्रिभुज का संख्या होगा वो सोलह, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। तो यानी समान फिगर वाला जो है ना उसको देख लेंगे कितना बार प्रयोग किया गया है, और एक बार प्रयोग जब किया जाता है तो उसमें कितना त्रिभुज होता है, जितना त्रिभुज होगा उसको जितना बार प्रयोग किया जाएगा उससे गुना कर देना है। तो आज का सेशन यही समाप्त होता है। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी कीजिएगा ताकि और भी लोग जुड़ सके। और जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू, बाय बाय।